हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आपका स्वागत है। आज दोस्तों हिंदी का टेस्ट पेपर नंबर नौ है। इससे पहले आठ टेस्ट पेपर अपलोड हो चुके हैं, आप लोगों ने देखे हैं। आज हम नौवें टेस्ट में आप लोगों के लिए फिर ऐसे क्वेश्चंस लेकर आए हैं जो पिछले कई सालों में अलग-अलग एग्जाम्स में हिंदी से पूछे गए हैं, चाहे वो सी टेट हो, डीएसएसबी हो, KVS, NVS, Haryana TET, UP TET, REET का पेपर, एमपी टेट और UGC NET. आइए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चनों को। इसी लेवल पे रखूंगा मैं, ना इसे ज्यादा बड़ा करने वाला हूं इसको, ना इसे छोटा, ताकि आप लोगों को तमाम क्वेश्चन यहाँ से समझ में आ जाएं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, शतरंज स्तिका कृति के रचनाकार का नाम बताना है। शतरंज स्तिका कृति के रचनाकार का नाम, आपका आंसर होगा भिखारी दास। क्वेश्चन नंबर दो, जयशंकर प्रसाद की किस कृति को पहले ब्रज भाषा में और बाद में खड़ी बोली में रूपांतरित कर दिया गया? आपके पास ऑप्शंस हैं प्रेम पथिका, कानून कुसुम, कानन कुसुम, झरना और आंसू। आपका आंसर रहेगा ए, प्रेम पथिका। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख बोली इनमें से कौन सी है? पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक जो प्रमुख बोली है वो इनमें से ब्रज भाषा को माना जाता है। ए आपका आंसर रहेगा। इधर का क्वेश्चन देख लीजिए, नाभादास कृत भक्तमाला की भाषा कौन सी रही है? अवधी रही है, ब्रज भाषा रही है, या हिंदी खड़ी बोली या मैथिली? आपका आंसर होगा बी, ब्रज भाषा। क्वेश्चन नंबर दस, प्रेमचंद उर्दू के किस नाम से, उर्दू में किस नाम से लिखते थे? प्रेमचंद जो है वो उर्दू भाषा में किस नाम से अपनी रचनाओं को लिखते थे? आंसर रहेगा आपका नवाब राय के नाम से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, महाभोज उपन्यास की लेखिका का नाम बताना है। आपके पास ऑप्शंस हैं ममता कालिया, कृष्णा सोबती, मनु भंडारी और सानी। सी आंसर रहेगा आपका मनु भंडारी। इधर के क्वेश्चन देखिए, भूषण का वास्तविक नाम बताना है। भूषण का वास्तविक नाम घनश्याम, राम बिहारी, कृष्ण दास और चंद्रभूषण में से ए रहेगा घनश्याम। क्वेश्चन नंबर अठारह, पंत की पहली रचना बताइए। पंत की पहली रचना बतानी है, वीणा, ग्रंथि, गिरजे का घंटा या कोई नहीं। सी आपका आंसर आ जाएगा, गिरजे का घंटा पंत की पहली रचना थी।
प्रसाद पंत और मैथिली शरण नामक निबंध निग्रह, निबंध संग्रह किसका है? राम वृक्ष बेनीपुरी का है, अज्ञेय का है, रामधारी सिंह दिनकर का है। आपका आंसर रामधारी सिंह दिनकर सी रह जाएगा। फिर आगे देखिए इस तरफ के क्वेश्चन, प्रगतिवाद, प्रगतिवाद किसकी रचना है, कृति है? प्रगतिवाद किसकी रचना या कृति है? आपके पास चार ऑप्शन हैं। शिवदान सिंह चौहान, ये आंसर आ जाएगा, ए ही आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच, पत्रकारिता के सत्र से निबंध शैली को विकसित करने वाले प्रमुख लेखक का नाम आपको बताना है। आपके पास माखनलाल चतुर्वेदी, शिवपूजन सहाय, राम वृक्ष बेनीपुरी, गुलाब राय ऑप्शन है। सी आंसर रहेगा राम वृक्ष बेनीपुरी। ये वो व्यक्ति रहे हैं जिन्होंने पत्रकारिता के सत्र से निबंध शैली को विकसित किया। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, हरियाणवी या बांगरू बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? आपके पास ऑप्शन है ए पश्चिमोत्तरी शौरसैनी अपभ्रंश, यही इसका आंसर हो जाएगा। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ, जिसमें आप लोग दोनों तरफ से क्वेश्चन है, चाहे आप इस लाइन में देख सकते हैं। तेरहवां क्वेश्चन, वैशाली की नगर वधु नामक उपन्यास के लेखक का नाम बताइए। वैशाली की नगर वधु उपन्यास का रचना किसके द्वारा हुई है? आपके पास ऑप्शन बी है आचार्य चतुरसेन शास्त्री आपका आंसर होगा। इधर वाले क्वेश्चन देखिए, प्रेमचंद की किस कृति को प्रतिबंधित कर दिया गया था? प्रेमचंद जी की कौन सी कृति थी जिसको प्रतिबंधित कर दिया गया था? आंसर है सी निर्मला। इक्कीसवां क्वेश्चन, आकाश का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा नहीं है? गगन, नभ, अंबर, ये तीनों तो हैं, तो इसका मतलब कौन सा नहीं है? अवनी यानी डी नहीं है। क्वेश्चन नंबर बाईसवां, आकाश गंगा काव्य संग्रह, आकाश गंगा काव्य संग्रह से संबंध पूछा गया है। बालकृष्ण शर्मा नवीन, भगवती चरण वर्मा, राम कुमार वर्मा, सी आपका यहाँ आंसर हो जाएगा। फिर इधर देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, पवन शब्द में कौन सी संधि है? जो पवन शब्द है वो गुण संधि का है, यण संधि का है, अयादि संधि का है या वृद्धि लेखक का है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ आपका आंसर रहेगा सी यानी अयादि संधि। उसके बाद हम उससे नीचे वाले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात आपके पास है, सुमित्रा नंदन पंत नामक ग्रंथ के लेखक हैं। कौन से ग्रंथ, सुमित्रा नंदन पंत नामक जो ग्रंथ लिखा वो किसके द्वारा लिखा गया? ऑप्शन आपके पास है डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा। फिर हम चलते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, आठ क्वेश्चन नंबर आठ में है महात्मा गांधी जी की जीवनी महात्मा गांधी के लेखक का नाम बताइए। गांधी जी की जीवनी महात्मा गांधी के लेखक का नाम बताना है। आंसर रहेगा नंबर एक पर रामचंद्र वर्मा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, कंठ गुलाब किसकी रचना है? कंठ गुलाब दोस्तों ऑप्शन नंबर एक Maitreya Pushpa, B Chitra Mudgal, C Mridula Garg और डी आपका अलका सरावगी, यानी सी आपका आंसर होगा मृदुला गर्ग। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निराला की जूही की कली उदाहरण देना है। निराला की जूही की कली उदाहरण है किस चीज का? मात्रिक छंद का, वर्णित छंद का, मुक्त छंद का या इनमें से कोई नहीं? आंसर होगा मुक्त छंद का। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए इधर, द्विवेदी युग के सर्वश्रेष्ठ गीतकार माने जाते हैं। द्विवेदी युग के सर्वश्रेष्ठ गीतकार किन को माना जाता है? Mukutdhar Pandey, C option. Question number चौबीस, शिकार संबंधी रोचक निबंधों के रचनाकार हैं कौन है? ऑप्शन एक Shriram Sharma Verma, B Shriram Sharma, C Shrikant Verma. आपका आंसर सी रहेगा श्रीकांत वर्मा। अब चलते हैं हम लोग चौबीसवें क्वेश्चन के बाद पच्चीसवें क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखते हैं ये तमाम जो भी स्टडी मटेरियल पूरे इंडिया में बच्चों को कोरियर के माध्यम से जाता है, उसमें आप लोगों को टेस्ट पेपर भी साथ में दिए जाते हैं। जो भी बच्चे हैं, चाहे वो PGT हिंदी वाले हों, TGT वन, जो सब्जेक्ट वाले खास करके उनको, जनरल वालों को तो फिर अलग पेपर आपके होते हैं ऑलरेडी। क्वेश्चन नंबर पच्चीसवां देखिए इधर, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब की गई थी? प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1926, 36, 46 या तिरपन। बी आंसर रहेगा 1936 ईस्वी में। छब्बीसवां क्वेश्चन, सप्तपर्णा किसकी कृति है? सप्तपर्णा जो है वो महादेवी वर्मा की करते हैं, कृति है। गोरखबानी नामक पुस्तक के संपादक का नाम, गोरखबानी नामक पुस्तक के संपादक का नाम सी है डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल। क्वेश्चन इसके साथ देख लीजिए और भी है ताकि इस तरफ के क्वेश्चन भी ले लें। किस ग्रंथ में चंद्रबरदाई को छपियों का राजा कहा गया है? कौन से ग्रंथ में ऐसा कहा गया है? आपके पास आंसर है शिव सिंह सरोज में, यानी आपका आंसर यहाँ ए हो जाने वाला है। ए आपका पैंतालीसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका आंसर देने के बाद इसी के नीचे सेम इसी के नीचे क्वेश्चन है, भारतेंदु युग का कौन सा कवि पुष्टिमा में दीक्षित था?
ऑप्शन ए, बी, सी और डी, भारतेंदु हरिश्चंद्र ही इसका आंसर होगा। फिर चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ, ताकि तीनों लाइनों को क्वेश्चनों को साथ साथ लेकर चले, बार बार ऊपर नीचे ना जाना पड़े पीडीएफ में। सत्ताईसवां क्वेश्चन, किस महाकाव्य को विद्वानों के लिए औषधि माना गया है? कौन सा ऐसा महाकाव्य है जिसको विद्वानों के लिए औषधि के रूप में माना गया है? आपके पास ऑप्शंस है किरातार्जुनीयम, शिशुपाल वधम, रघुवंशम या नैषधीय चरितम। आपका आंसर होगा नैषधीय चरितम। अट्ठाईसवां क्वेश्चन, रीतिकाल को श्रृंगार काल कहा है। रीतिकाल को श्रृंगार काल किसने कहा? आचार्य विश्वनाथ मिश्र ने। उनतीसवां क्वेश्चन, प्रजा हितैषी नामक पत्र के संपादक कौन थे? आंसर होगा मुंशी सदासुख लाल। सैंतीसवां क्वेश्चन को एक बार देखिए, रूपावरा किसकी रचना है? रूपावरा दोस्तों किसकी रचना पूछा गया है? आंसर होगा अगे जी की रचना है। अड़तीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? कौन सा शब्द जो है निम्नलिखित में से वो स्त्रीलिंग स्त्रीलिंग नहीं है? झुरमुट, अंत्येष्टि, इच्छा, निराला। तो ये जो शब्द है झुरमुट, ये स्त्रीलिंग नहीं है। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर देखते हैं, इस तरफ है, इसी को देख लेंगे तो उनतालीसवां, कामायनी को मानवता के रसात्मक इतिहास की संज्ञा प्रदान की। कामायनी को मानवता के रसात्मक इतिहास की संज्ञा प्रदान की है, किसके द्वारा यह प्रदान की गई? आंसर होगा सी, नंद दुलारे वाजपेयी जी के द्वारा। सैंतालीसवां क्वेश्चन है, आत्मबोध किसकी रचना है? आत्मबोध किसकी रचना है? गोरखनाथ की, जालंधर नाथ की, मत्स्येंद्र नाथ की या चरपटनाथ की? आंसर होगा ए, गोरखनाथ जी की। अड़तालीसवां क्वेश्चन, आदि काल को बीजोपन काल कहा है। आदि काल को बीजोपन काल किसने कहा? महावीर प्रसाद द्विवेदी के द्वारा ऐसा कहा गया है। क्वेश्चन नंबर उनचास, हृदय का मधुभार काव्य रचना, हृदय का मधुभार काव्य रचना किसकी है? शुक्ल जी की रचना है। पचासवां क्वेश्चन, हल्दी घाटी वीर रस प्रधान प्रबंधक काव्य है, किसका ये काव्य है? ऑप्शन नंबर एक आंसर होगा श्याम नारायण पांडे जी का। क्वेश्चन नंबर आप नेक्स्ट की तरफ बढ़ेंगे तो इधर वाली लाइन में एक बार देख लेते हैं। थर्टी वन, थर्टी क्वेश्चन आपका बचा हुआ तीसवां भी। यस, उद्धव शतक के लेखक का नाम बताइए। उद्धव शतक के लेखक का नाम, ऑप्शन ए ही आंसर आ जाएगा, रत्नाकर जी। इकतीसवां क्वेश्चन, किस रचना में कुटनियों का वर्णन किया गया है? कौन सी ऐसी रचना है जिसमें कुटनियों का वर्णन किया गया है? कादम्बरी, मृच्छकटिकम, दस कुमार चरित्रम या रत्नावली? रत्नावली में किया गया है। रत्नावली की रचना नागानंद हो, रत्नावली हो, इनकी रचना करने वाले हर्षवर्धन जी थे। क्वेश्चन नंबर चालीस, ज्ञानबोध किसकी रचना है? ज्ञानबोध किसकी रचना है? सुंदरदास, मलूकदास, रजब जी या फिर इनमें से कोई नहीं? आंसर होगा मलूकदास। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा नाम नामपंथी साधकों में शामिल नहीं? कौन सा नाम है जो नामपंथी साधकों में नहीं आता है या नहीं है? जलंधरी प्रा, जलंधरी पाव, भरथरी, भरथरी आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, एक बार देख लेते हैं सभी को। बत्तीसवां क्वेश्चन इधर देखिए, अंधा युग के लेखक का नाम बताइए। अंधा युग नामक रचना किसकी रही है? यहां पर आपको बताना है। अंधा युग, गिरजा कुमार माथुर, धर्मवीर भारती, मुक्ति बोध या इनमें से कोई नहीं। आंसर होगा धर्मवीर भारती। निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द बताना, तैतीसवें क्वेश्चन का आंसर। पुल्लिंग शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? सरसों पुल्लिंग नहीं है, मकई नहीं है, सारस या मूंग। आंसर सारस रहेगा, सारंग जो है वो पुल्लिंग शब्द है। क्वेश्चन नंबर आपका चौंतीसवां, कलाधर किस कवि का आरंभिक नाम है? कलाधर कौन से कवि का आरंभिक नाम है? जयशंकर प्रसाद का। इधर देखिए चौवालीस बयालीसवां क्वेश्चन, विज्ञान गीता के लेखक का नाम बताइए। विज्ञान गीता के लेखक, आंसर होगा सी यानी केशव दास। उसके बाद 43 क्वेश्चन है, बकरी विलाप किसकी काव्य कृति है? बकरी विलाप जो है वो काव्य करती है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की रचना है ये। उसके साथ साथ हम क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टी फोर भी देख लेते हैं। पुष्प की अभिलाषा नामक प्रसिद्ध कविता किसने लिखी? पुष्प की अभिलाषा नामक प्रसिद्ध कविता किसके द्वारा लिखी गई? आंसर है ए माखनलाल चतुर्वेदी। इधर के क्वेश्चनों को फिर देख लेते हैं। हल्दी घाटी वाला क्वेश्चन एक बचा हुआ है और हाँ यस, हल्दी घाटी का हालांकि हम एक बार डिस्कस कर चुके हैं, फिर देख लेते हैं। हल्दी घाटी वीर रस प्रधान प्रबंधक प्रबंधन काव्य है श्याम नारायण पांडे का। 51 मोर का पर्यायवाची शब्द बताइए। मोर का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। आंसर रहेगा ए कलापी। क्वेश्चन नंबर 52, उज्जवल में प्रयुक्त संधि बताइए। उज्जवल में कौन सी संधि को प्रयोग किया गया है? गुण संधि, व्यंजन संधि, आंसर आ जाएगा व्यंजन संधि। क्वेश्चन नंबर 53, काव्य कसायन किसकी रचना है? काव्य कसायन भूषण की रचना है, देव की है, बोधा की है या फिर ठाकुर की है? आंसर होगा बी, देव की। चौवनवा क्वेश्चन, गड़बड़ घोटाला कौन सा शब्द है? गड़बड़ घोटाला शब्द बताइए। तद्भव है, तत्सम है, देशज है या फिर संकर है? आप अंदाजा लगा सकते हैं गड़बड़ घोटाला दोस्तों देशज शब्द है। पिचपनवा क्वेश्चन, महाकवि सूरदास किसकी आलोच्य कृति है? महाकवि कुलदास सूरदास किसकी आलोच्य कृति हैं? आपके पास ऑप्शंस हैं Hazari Prasad Dwivedi, Ramchandra Shukla, Acharya Nandadulare Vajpayee, doctor Nagendra. C answer होगा आचार्य नंददुलारे वाजपेयी। अब चलते हैं हम लोग पिचपनवें क्वेश्चन के बाद 56 की तरफ। आइए देखते हैं 56 में कौन सा क्वेश्चन है जो आपका बेसब्री से इंतजार कर रहा है। इसमें हम तमाम उन क्वेश्चनों को भी देखेंगे जो आप लोगों को आमतौर पर अलग-अलग एग्जाम्स में अब तक पूछे जा चुके हैं। ये थोड़ा सा शायद बड़ा है, हम इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं पीडीएफ में, ताकि हमें बार-बार इधर उधर इसको हिलाना ना पड़े। एक सेकेंड, यस अब सही है, ठीक है। यस 56, इधर देखिए 56 वाला क्वेश्चन पहली लाइन में आपके लिए है। मौर्य विजय किसकी रचना है? मौर्य विजय जो है वो किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त, सियाराम शरण गुप्त। आंसर होगा सियाराम शरण गुप्त। सत्तावनवा, शोकाकुल में समास बताइए। शोकाकुल में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है। अट्ठावन, कपटी मित्र किसके मुहावरे का सही अर्थ है? कपटी मित्र दोस्तों आस्तीन के सांप मुहावरे का सही अर्थ है। सड़सठवां, झूठा सच उपन्यास के लेखक का नाम बताइए। झूठा सच उपन्यास के लेखक का नाम यशपाल। आजानुभाव शब्द में से किस वाक्यांश के लिए सही है? आजानुभाव जिसकी भुजाएं घुटनों तक लंबी हो उसका। यण सिंध का संबंध किस संधि विशेष से है? सतहत्तरवां क्वेश्चन, स्वर संधि से। मैला आंचल किस प्रकार का उपन्यास है? अड़सठवां क्वेश्चन, मैला आंचल दोस्तों आंचलिक उपन्यास है। अठहत्तर, जय पराजय का कौन सा समास में कौन सा समास है? जय पराजय कपल जोड़ों में लिया गया है। जय समा जय पराजय जो है वो कौन सा इसमें समास है? आंसर होगा द्वंद्व।
ए। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर 59, एकलव्य नामक कृति के लेखक का नाम बताइए। एकलव्य नामक कृति के लेखक का नाम रामकुमार वर्मा। 60 क्वेश्चन में रामधारी सिंह दिनकर के किस कृति को आधुनिक युग की गीता कहा गया है? रामधारी सिंह दिनकर की कौन सी कृति है जिसको आधुनिक युग की गीता कहा गया है? आपके पास आंसर है कुरुक्षेत्र। उनहत्तरवां, निम्नलिखित मिश्र वाक्यों में से कौन सा विशेषण उपवाक्य है? कौन सा विशेषण उपवाक्य है? आंसर होगा लखनऊ, जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है, एक ऐतिहासिक नगर भी है। सत्तरवां, निम्नलिखित वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए नीचे दिए गए विकल्पों में से एक उचित विकल्प आपको चुनना है। वाक्य युवा असंतोष का कारण निरंतर वृद्धि है। विकल्प अशिक्षता, भ्रष्टाचार, दुराचार या फिर राजनीति। आंसर होगा भ्रष्टाचार। बहती गंगा में हाथ धोना का सही अर्थ बताइए। बहती गंगा में हाथ धोने का सही अर्थ बताइए, अवसर का लाभ उठाना। अस्सीवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? कौन सा शब्द इनमें से स्त्रीलिंग नहीं है? जैसे ऑप्शन आपके पास है, सुबह नहीं है, दोपहर नहीं है, सांझ नहीं है, दिन नहीं है, कौन सा नहीं है? तो आपके पास जो दिन है वो स्त्रीलिंग नहीं है, बाकी सुबह, दोपहर, सांझ तीनों स्त्रीलिंग है। इक्यासीवां क्वेश्चन, संवाद शब्द में कौन सा उपसर्ग है? संवाद शब्द में सम उपसर्ग है। इकसठवां क्वेश्चन में है, मेरे घर से आपका घर पांच किलोमीटर दूर है। इस वाक्य में घर से में कौन सा कारक है? घर से में कौन सा कारक है? आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं, कर्म, करण, संबंध, अपादान। आंसर होगा अपादान। बासठवां क्वेश्चन, मानस का हंस उपन्यास के लेखक का नाम बताना है आपको। आंसर है अमृतलाल नागर। तिरसठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द नहीं है। कौन सा शब्द है जो यहाँ पुल्लिंग नहीं है? रतन, मोती, नकल, बचपन। आंसर होगा सी, नकल। इकहत्तरवां क्वेश्चन, ई प्रत्यय किस शब्द में नहीं है? ई जो प्रत्यय है वो कौन से शब्द में नहीं है? तेली में तो है, चमेली में या नहीं है। बहत्तर, शुद्ध शब्द शुद्ध रूप कौन सा है? निम्नलिखित में से शुद्ध रूप आपको बताना है, तादाद में यही आपका शुद्ध रूप होगा। बयासी, जागृति शब्द में कौन सा प्रत्यय है? <clears throat> जागृति शब्द में कौन सा प्रत्यय है? इच्छ प्रत्यय है। निम्नलिखित में से कौन सा संधि विच्छेद सही है? तिरासीवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा संधि विच्छेद सही है? उप प्लस इंद्र, देव प्लस ईश, चंद्र प्लस उदय, सभी सही है। चौरासीवां क्वेश्चन, आप बीती शब्द में कौन सा समास है? आप बीती शब्द में तत्पुरुष समास है।
तिहत्तरवां क्वेश्चन, शिव का कौन सा अर्थ नहीं है? महादेव है, पशुपति, चक्रपाणि या शंकर? आपके पास बताना है, तीन तो हैं बट कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। चक्रपाणि नहीं है, महादेव, शिव का अर्थ महादेव भी है, पशुपति भी है और शंकर भी है। चौसठवां क्वेश्चन, विक्रमोवर्षी विक्रमोर्वशी की मूल कथा नामक निबंध के लेखक का आपको एक बार नाम बताना है। आंसर होगा चंद्र शर्मा गुलेरी। पैंसठवां क्वेश्चन, नागार्जुन किस वर्ग के कवि हैं? नागार्जुन कौन से वर्ग के कवि हैं? छायावादी, प्रगतिवादी, द्विवेदी योगिन और प्रयोगवादी। आंसर होगा प्रयोगवादी। चौहत्तरवां क्वेश्चन, चिंता एक है वाक्यांश में निम्न स्थान की रिक्त स्थान की पूर्ति हेतु सही शब्द चुनना है। चिंता एक रोग है, कष्ट है, व्याधि है, आदि है। आपका आंसर होगा आदि है। पचहत्तरवां क्वेश्चन, आदर्श शत्रु अर्थ, आदर्श शत्रु अर्थ के अनुरूप उपयुक्त मुहावरा बताना है। आदर्श शत्रु के अर्थ के अनुरूप उपयुक्त मुहावरा कौन सा आपके सामने ठीक दिखता है? मीठी छुरी, मुंह में राम बगल में छुरी, पेट में डाडी, आस्तीन का सांप। आस्तीन का सांप आपका आंसर रहेगा। छुपा हुआ शत्रु या अदृश्य शत्रु जो दिखे ना और घर के अंदर रह करके आपके पास रह करके आपका नुकसान करे। पचासीवा क्वेश्चन, हौसला का विलोमार्थक शब्द बताइए। हताशा, उत्साह, इच्छा या फिर संकल्प। आपका आंसर होगा हताशा। उल्टा शब्द पूछा हौसले का। छियासीवा क्वेश्चन, दुकाल का दुकाल का उपसर्ग बताइए। दुकाल का उपसर्ग है दु। सतासीवा क्वेश्चन, अक्षत्रिय का प्रत्यय क्या है? अक्षत्रिय का प्रत्यय क्या है? आंसर होगा ए, ए ऑप्शन होगा। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यस, 88, हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वप्रथम किस भाषा में लिखा गया था? हिंदी साहित्य के इतिहास को सबसे पहले फ्रेंच भाषा में लिखा गया। नवासीवा क्वेश्चन, आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। आचार्य शुक्ल का यह कथन निम्नलिखित में से किस कवि के संबंध में है? आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, यह विद्यापति के बारे में कहा गया है। नब्बेवा क्वेश्चन, राजमती इनमें से किस काव्यकृति की नायिका है? राजमती दोस्तों बिसल देवराशि की। इक्यानवा क्वेश्चन, निम्नलिखित काव्यकृतियों में से किसकी रचयिता मीराबाई नहीं है? किसकी रचयिता नहीं है? प्रेम तवरुपति। क्वेश्चन नंबर 92, रीतिकाल के किस कवि ने अपनी कविताओं में ऋतुओं और त्योहारों के साथ जीवन को खूबसूरती के साथ मिलाया है? ऑप्शन देख लेते हैं एक बार 92 क्वेश्चंस के। बिहारी, धनानंद, देव और पद्माकर। आंसर होगा पद्माकर। 93 निम्नलिखित में से कौन सी रचना देव की नहीं है? कौन सी रचना देव की नहीं है? आंसर है कविकुल कल्पतरु। सूर समान चंद में दहूं किया घर एक, यह पंक्ति, यह काव्य पंक्ति किसकी है? ऑप्शन है कबीरदास जी। पचानवा क्वेश्चन, राज पंचाध्यायी किस छंद में लिखी गई है? रोला, दोहा, सोरठा या फिर चौपाई? आंसर है रोला। छियानवा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन राधा वल्लभ संप्रदाय के प्रवर्तक हैं? वल्लभाचार्य जी हैं, हित हरिवंश, हित हरिवंश होगा। सतानवा क्वेश्चन, प्रवृत्ति के नाना रूपों के साथ केशव के हृदय का सामंजस्य कुछ भी न था, यह कथन किसके द्वारा कहा गया? रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। अठानवा क्वेश्चन, हमन है इश्क मस्ताना, हमन को होशियारी क्या, रहे आजाद या जग में हमन दुनिया से यारी क्या। इन काव्य पंक्तियों के रचयिता का नाम बताइए। ऑप्शन आंसर है कबीरदास जी। निन्यानवा क्वेश्चन, हिंदू मग पर पाव न राख्यो का बहुत जो हिंदी भाख्यो के काव्य, ये काव्य पंक्ति किस बोली में है? आंसर है अवधी में। आपका आंसर यहाँ पर अवधी सी रहेगा। सोवा क्वेश्चन, राष्ट्रगीत में भला कौन वह भारत भाग्य विधाता फटा सुथना पहने जिसका गुण हर चरण गाता है। उपयुक्त पंक्तियों के रचनाकार का नाम बताइए। आंसर है रघुवीर सहाय। आज के टेस्ट में ये क्वेश्चन आपके लिए थे। ये नौवां टेस्ट था हिंदी का। दसवें टेस्ट के लिए हमारे साथ।